करें नमस्काल स्थिय। तो चलिए हम लोग बात कर रहे हैं मत्पूंण अंतराष्टिय राष्टिय संगतनों की सेंकला देख रहे हैं तो इसमें लाश्ट लेक्चर में हम लोग ने बात की थी antarasi फ्रवासन सगतन के μारे में इसमें हम लोग बात करेंगे इंटरपोल की बारे में, किसके इंटरपोल की बारे में, इंटरणेशनल क्रेमिनल पॉलिस ऑर्गनाइजेशन, इसे हिंदी में कहते हैं अंतराख़्तिये अपराधिक पुलिस संगठन या संस्था, ठीक है? यह एक अंतर सरकारी संगठन है दुनिया का सबसे बड़ा पुलिस संगठन भी है इंटरपोल इंटरपोल की स्थापना 1923 में हुई इंटरनेशनल क्रेमिनल पुलिस कमीशन की रूम में यह 1956 में अपने मूल रूप में आया इंटरपोल की नाम से तो 1923 में इसकी स्थापना किस नाम से हुई थी इंटरनेशनल क्रेमिनल पुलिस कमीशन की रूम में और 1956 में इसका नाम मूल नाम आया इंटरपोल इसके मुख्याले की बात करें हम लोग तो लियोन फ्रांस में इसका मुख्याले इसके सदस्य देशों की बात करें तो 194 है भारत संस्तापक सदसें में सामिल है भारत भी एंटर पोल का सदस hè याद रखी है अब देक्ष की बात करें तो इसमें किम जोंग, यंग, कोरिया गडराज जी के है क्या है? कोरिया गडराज जी के? किम जोंग यांग टिर इसके इंटरपोल की मुख कारेओं की बात करें तो अंतराश्टी है अपराज से लड़ने के लिए सदस देशों की पुलिस को एक साथ करने के लिए सक्छम बनाना इसका मुख कार है इसके कारेओं में सामिल है सभी सदस से देशों को 24 गंटे सातों दिनों नामक एक सुरक्षिस संस्था संचार पिणाली से जोड़ना जिसके मात्यम से विमहत्पूर्ण जानकारियां सांजा करते हैं पुलिस की अपराद और अपरादियों से सम्मद्ध सूचनाओं तक पहुँच बनाने के लिए डेटाविस उपलब्ध कराना इसके कारेओं में सामिलेकर दुनिया भर के भगोड़ी अपरादियों का पता लगाने के लिए फारेंसिक विसलेशन और सहायता की माध्यम से ज कड़ने के लिए लगातर अनुसंद्धान और विकास पर दिया जाता है ध्यान अन्य तत्थों की बात प्रहें तो जनरल असेंबली सास की ये निकाय हर्फ बैठाक होती है इसकी देशों को बराबर सभी देशों को बराबर मतप्राप्त हुए है तीन पेकार के अपराद कौन-कौन से हैं तीन पेकार के आतंक वाद संगटित अपराद साइबर अपराद पुलिस विशेशक गता चमताओं का उप्यव करता है तीन पेकार के अपराद देखता है कौन से आतंक वाद संगटित अपराद साइबर अपराद तो यह था आपका इंटरफोल आंगे हम लो प्रोड कास्टिंग यूनियन के बारे में, ठीकर?